Please Sourav Samajik official channel में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट नहीं किए हैं तो बिल्कुल अनसुनी ना करें, क्योंकि इसमें हर तरह के वीडियो उपलब्ध हैं और घंटी दबाने ना भूलें। अगर भूल गए तो पछताना पड़ेगा, क्योंकि इसमें class tenth, twelve, B A, B S C, I S C, new comedy, news, हर तरह के वीडियो उपलब्ध हैं। इसलिए इसे सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Sourav Samajik ऑफिशियल चैनल में मोस्ट डेंजरस कोचिंग का
तो चलिए आपको दिखाएंगे बंदरगाह का तस्वीर। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखने ना भूलें, क्योंकि वीडियो को जब तक आप शुरू से अंत तक नहीं देखिएगा तो पूरा डिटेल आपको पता नहीं चलेगा। सब एक सब जितना भी बात बताया जाएगा डिटेल बाय डिटेल बताया जाएगा कि बंदरगाह क्या है, क्या है, नहीं है, पूरी तरह से डिटेल। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखने ना भूलें, क्योंकि ये जो तस्वीर देख रहे हैं Sahibganj सकरी गली का है और ये तस्वीर आपको जो दिखाएंगे किस तरह से बना है। कार्य जो अभी है पूरी तरह से तैयार नहीं हुआ है, कार्य पूरी तरह से प्रगति पर चल रहा है। तो इसका पूरा ब्यौरा डाटा किस तरह पहले खंभा गाड़ा गया, इतना बड़ा पानी में इतना ऊंचाई कैसे किया गया, ये भी एक श्रेय देना होगा। तो इससे पहले आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर दें और लाइक करने ना भूलें, क्योंकि इससे क्या होगा कि अगर बंदरगाह से रिलेटेड कोई भी वीडियो या बंदरगाह क्या चीज़ है, पूरा ब्यौरा डाटा आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। ठीक है, बंदरगाह से रिलेटेड कोई भी वीडियो आ, अगर आप चाहते हैं तो सबसे पहले इस चैनल पर सिर्फ बंदरगाह का ही दिया जाएगा, क्योंकि बंदरगाह जब तैयार होगा तो उसका भी वीडियो बना दिया जाएगा। बंदरगाह क्या है, कितना नाव या क्या सामान हटेंगे, कौन सा गाड़ी चलेंगे, कितना बड़ा चलेंगी, कहाँ से कहाँ चलेंगी, बांग्लादेश या नेपाल, मतलब जो जिस देश से चलेगा, कितना वजन ढोया जाएगा, उसका प्योर ब्यौरा डाटा आपको पल पल का मिलता रहेगा। तो इससे पहले इसलिए मैं बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करने, क्योंकि आप सिर्फ सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपको सबसे पहले वीडियो मिल जाएगा। कारण है क्या, देखिए सब्सक्राइब करने में सिर्फ आपको पैसा ही नहीं लगते हैं या मेमोरी नहीं भर जाए। चलिए वीडियो के बारे में बात करते हैं और वीडियो को शुरुआत करते हैं। ठीक है, तो वीडियो को शुरुआत करने से पहले एक बात ध्यान से सुन ले, ये जो बंदरगाह का जो कार्य अभी पूरी तरह से नहीं हुआ है, कार्य प्रगति पर है। दिन प्रतिदिन पूरी तरह से कठिन परिश्रम के साथ लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं, जितने भी श्रम में लोग हैं या श्रमिक लोग हैं पूरी तरह से बना रहे हैं। तो ये जो बंदरगाह देख रहे हैं Sahibganj सकरी गली जो स्टेशन है, रेलवे स्टेशन, इसके ठीक बीच समदा घाट पर बनाया जा रहा है। ठीक है, तो इससे भी रिलेटेड कोई भी चीज़ हो, तो इसका हम क्या है, ये जो तस्वीर जो देख रहे हैं इसका क्या काम है, किस इसका क्या काम नहीं है, वो भी आपको बताया जा रहा है, ठीक है। तो वीडियो को देखिए कितना मज़ेदार मज़ेदार लग रहा है। ये एक भव्य दृश्य आपको देख दिखाई दे रहा है। आपको कभी भी अगर आप चाहते होंगे कि हमको सकरी गली जाना है, कि बंदरगाह किस तरह बनाया गया है, किस तरह नहीं बनाया गया है, तो आपको जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हर पल पल की खबर आपको इसी चैनल पर मिलता रहेगा। इसलिए मैं बोलता हूँ इस चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं। इस चैनल में सिर्फ याद रखिएगा कि सिर्फ न्यूज़ ही नहीं, बंदरगाह का ही नहीं, पढ़ाई से लेकर रिलेटेड, चाहे एट का हो, नाइन्थ का हो, टेंथ का हो, अलेवेंथ का हो, बीए का हो, किसी का भी वीडियो आपको हर सब्जेक्ट का मिलते रहता है। अगर आपके घर में कोई भी बच्चा है या पढ़ाई करता होगा तो इस चैनल से भी जुड़ जाएं। आपको प्लेलिस्ट में हर तरह के आपको वीडियो मिलता रहेगा, क्योंकि ये एक यही चैनल है जो आपको हर तरह के वीडियो, मज़ेदार कॉमेडी, हर तरह से आपको मनोरंजन भी दिन प्रतिदिन मिलता रहेगा, ठीक है। तो आप जानते ही होंगे कि बंदरगाह क्या चीज़ होता है, क्या चीज़ नहीं होता है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर लॉन्च जो सवार होती है कितनी किलोमीटर रफ्तार से चलेगी, कितना सस्ता होगी, या फिर बंदरगाह से सफ़र करना सस्ता होगा या महंगा होगा, यह आप खुद जानते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो को अंत में बिल्कुल सटीक तरीका से भी ये बता दिया जाएगा। और अगला वीडियो जो है मेरा पहले ही बन चुका है बंदरगाह से रिलेटेड। आप Sourav Samajik official channel search करके जाएं और जो भी सामान या कोई भी चीज़ है बंदरगाह से रिलेटेड उस पर हर चीज़ मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, चलिए वीडियो के बारे में बात करते हैं। ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये एक लड़का ने वीडियो कर रहा है और ये सब आए हैं मतलब बंदरगाह का निरीक्षण करने के लिए कि किस तरह का बन रहा है, कैसा माहौल है वीडियो का, क्या नहीं है। तो बंदरगाह भी घूरना एक अच्छा बात है, क्योंकि इससे क्या होता है कि बंदरगाह घूरने से या कोई भी जगह घूरने से छुट्टी पर आइए और इसका लुत्फ़ उठाइए। बंदरगाह जो बन रहा है, और अभी देखिए ये जो कार्य है पूरी तरह से नहीं बना हुआ, ये जो बनेंगे सिर्फ वहाँ पर ही नहीं, गंगा का भी घाट जो है पूरी तरह से बड़ा किया जाएगा। तो ये सब इतना जो छोटा गंगा यहाँ पर है अभी यहाँ पर नहीं चलेंगे, इतना सा पानी में बंदरगाह नहीं चल सकते हैं, तो इसके लिए आपको गंगा की भी खुदाई किया जाएगा, ठीक है।
तो एक बार मैं अवश्य बताता हूँ, Sahibganj sakrigali जो है ये एक ऐतिहासिक जगह बन जाएंगे। तो कभी भी आप अगर चाहते हैं या घूमने के लिए छुट्टी, तो एक बार ज़रूर बंदरगाह आए देखने के लिए कि किस तरह का बन रहा है। देखने से माइंड भी कुछ फ्रेश, जो जिसे आप पूरी तरह से संतुलन कर सकते हैं, वो भी माइंड संतुलन हो सकता है, ठीक है। तो एक बार घूरें और इससे बगल में सिर्फ सकरी गली और महाराजपुर के बीच में जो मोती झरना है ये भी आप देख सकते हैं, ऐतिहासिक स्थल है। अगर आप नहीं देखे हैं तो इसका भी वीडियो उपलब्ध कराया गया है। तो बंदरगाह से रिलेटेड जितना भी है तो आपको हर वीडियो आपको पल पल का मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये सब जो देख रहे हैं बंदरगाह का तस्वीर, ये सिर्फ सकरी गली का ही है। ये जो बंदरगाह है, स्पष्टीकरण माना जाए तो साहेबगंज नहीं, ये सकरी गली ही पड़ता है, ठीक है। तो सकरी गली का ये तस्वीर है और ये जो देख रहे हैं सिर्फ बंदरगाह ही नहीं, इससे रिलेटेड जो आने जाने का जो रास्ता है, बहुत ही फोर लाइन सड़क का भी निर्माण किया गया है। तो ये एक चेतावनी है, उससे सिर्फ वहाँ पर ही नहीं, लगभग पूरी झारखंड में लगभग बनने का उम्मीद है कि फोर लाइन बन जाएंगे, ठीक है। तो ये जो देख रहे हैं लोहा का बहुत बड़ा बड़ा स्तंभ खड़ा किया गया है। अभी ही हमको लगता है कितना करोड़ रुपया की लागत लग चुका होगा इतना ही बनाने में। बहुत ये जो है चीनी कंपनी आई है बनाने के लिए और अभी भी यहाँ पर रहते हैं और दिन प्रतिदिन कार्य प्रगति पर है। ये ये जो कार्य जो चल रहे हैं फोर्स द्वारा ही चल रहे हैं, जो कि बहुत सारे लोग आए हैं, बहुत सारा घर भी बन रहे हैं, घर के तरह रहने का ये जो स्तंभ है, आने जाने का आपको रास्ता दिखाई नहीं देता, इस पर बड़ा बड़ा मोटर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जितना भी दिखाई दे रहा है, आए एक बार, मैं यही बोलता हूँ कि आए और इसका जो भी जानकारी मिलेंगे आपको हम इस वीडियो पर या इस चैनल पर जो भी होगा अगला वीडियो बनाता रहेंगे, ठीक है। आप इतनी भयंकर और भव्य दृश्य बन चुका है कि ये जो आप एक बार आने की ज़रूर, ये जो आप देख रहे हैं, ये यानी कि एक बार आने का ज़रूर कष्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ आने से क्या होगा, झारखंड में बहुत सारा ऐतिहासिक स्थल है और झारखंड आए और हर जगह जो बड़े-बड़े दृश्य हैं, भव्य दृश्य, उसे देखकर लुत्फ़ उठाएं और आनंद लें। वीडियो को देखने से पहले या जाने से पहले अगर इस वीडियो और सकरी गली का आपको तस्वीर अच्छे लग रहे हैं कि इतनी सारा अच्छा बन रहा है, तो एक बार आएँ और इस चैनल को आएँ और इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं। ये जो दिखाई दे रहा है सकरी गली का दृश्य बहुत ही मज़ेदार और आनंददायक होने वाला है, तो कहीं पर भी हो एक बार इसका आनंद लेने जरूर आएं। तस्वीर अंदर का आपको अगला वीडियो में।
अगर आप
चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करने भूल गए हैं तो ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि इस तरह के वीडियो आपने कभी भी नहीं देखा होगा। और लाइक करने, सब्सक्राइब करने।